जय श्री राम, जय बागेश्वर धाम। दोस्तों, आज हम आपको लाल मिर्च के ऐसे उपाय बताने जा रहे हैं, जिनको करके आपकी किस्मत चमक जाएगी। जो रोडपति हैं, वह भी करोड़पति हो जाएँगे। जो गरीब लोग हैं, उनकी जन्म जन्मांतर की गरीबी या लाल मिर्च खत्म करती है। दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल हिंदी पौराणिक कथाएँ पर। दोस्तों, सबसे चैनल हिंदू देवी देवताओं का चैनल है। यदि आप भी हिंदू देवी देवताओं में विश्वास रखते चैनल को सब्सक्राइब कीजिए को हमारे, जिससे आपको हमेशा अलर्ट मिलता रहे वीडियो का, जो कि हम नए नए उपाय बताने जाते हैं। दोस्तों, हम बिल्कुल सटीक उपाय बताते हैं, तो आज हम आपको लाल मिर्च का ऐसा उपाय बताने जा रहे हैं जो कि बिल्कुल अचूक है और बहुत सटीक है। इससे कई लोगों का फायदा हुआ है और कई लोगों ने इसको, जिन्होंने इस उपाय को बहुत ही तरीके से किया है, बहुत ही आस्था के साथ किया है, उनको यह उपाय जो है बहुत ज्यादा कारगर सिद्ध हुआ है। न आपको इसमें ज्यादा मंत्र तंत्र बोलते हैं, कुछ भी नहीं बोलना दोस्तों, क्योंकि समय नहीं रहता है। और टोटका का जो उपाय है वह आपको फल तुरंत प्रदान करता है लाल मिर्च का। तो दोस्तों, आपको क्या रखना है, माता लक्ष्मी जो है उनको लाल मिर्च बहुत ज्यादा पसंद होती है, क्योंकि इस मिर्च का कलर होता है लाल। तो दोस्तों, माँ लक्ष्मी की आप पर कृपा बरसेगी और आप भी बन जाएंगे करोड़पति और आपके पास भी बहुत ज्यादा आएगा। दोस्तों, जीवन में सुख और दुख निरंतर चलते रहते हैं, यानी सुख और दुख का पहिया निरंतर घूमता रहता है। लेकिन लोग ज्यादातर के चाहते हैं, हम भी चाहते हैं कि ज्यादातर सुख जीवन में आए और दुख की कमी हो, यानी सुख और दुख तो चलते रहते हैं, लेकिन दुख को काम आए और सुख ज्यादा है, यानी हमने जितने भी बिगड़े हुए काम है वह सब बनते भी चले जाएं, हम यही सोचते हैं। लेकिन दोस्तों, होता क्या है, जीवन दुखों से भर जाता है, जीवन में दुख ही दुख हो जाते हैं और शत्रु परेशान करने लग जाते हैं, तो जीवन दुखों से भर होगा और आप लोग उसी में फर्स्ट करके रह जाते हैं, जिनमें से यदि आपने एक भी उपाय कर लिया न दोस्तों, तो इससे आपकी रातों रात किस्मत चमक जाएगी। आप कंगाल हैं, आप खुद देखेंगे कि आपके पास जो धन नहीं आने का संकेत हो रहे थे, धन नहीं आ रहा था, वह अब आने लग जाएं। का आपका धन आने के मार्ग के चारों तरफ से खुल जाएंगे। माता लक्ष्मी का आशीर्वाद आपको हमेशा प्राप्त होगा इन उपायों को करने से। तो दोस्तों, वीडियो को ध्यान से अंत तक जरूर देखिएगा। जो मैं उपाय आपको बताने जा रहा हूं यह बहुत ही प्रमाणित उपाय है और बहुत लोगों ने इन उपायों को करके देखा है।
और उनके काम भी हुए हैं, लेकिन उपायों को करने से पहले पूरी आस्था के साथ आपके मन में आस्था रखकर के उपाय करने पड़े। यदि आप नहीं मानेंगे ना तो फिर उपाय नहीं होगा। यदि आप आस्था मानेंगे तो हंड्रेड परसेंट दोस्तों यह फल देता है। दोस्तों क्या होता है, कभी कभी शत्रु इतनी ज़्यादा परेशान करते हैं कि लगता है कि बचने का कोई चांस नहीं है, अब कोई रास्ता नहीं बचा है, अब यह शत्रुओं में मेरी देगा या फिर चारों तरफ़ से वहाँ आपको बाँध देता है, आपकी परेशानियाँ बाहर बढ़ा देता है तो यह उपाय इन परेशानियों को आपको इन परेशानियों से या फिर आपको इन परेशानियों से दूर हटाएगा या फिर आपके जीवन में जो परेशानी आ रही है उनको बाहर निकले। दोस्तों, जीवन की समस्याओं को दूर करने के लिए अक्सर लोग उपाय का सहारा लेते हैं और लेना भी चाहिए क्योंकि इससे कम उनका बन जाता है, वह ज़िंदगी भर नहीं तो पर ईशान ही रहते हैं। यदि उपाय कर लिए जाएँ तो फिर उनकी परेशानी और गरीबी दूर हो जाती है। तो दोस्तों, जीवन में लोग पैसा तो कमाते हैं, जैसे कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि पैसा कमाते हैं, खूब पैसा कमाते हैं, लेकिन उनका पैसा टिकता नहीं है। आप टिकता कैसे नहीं है? जैसे आपने खूब सारा पैसा कमाया, लेकिन क्या होता है कि जैसे कोई बीमारी आ गई, अब परिवार में कोई सदस्य बीमार हो गया तो उसका इलाज करवाना ही पड़ेगा, उसमें आपका पैसा जाता है, लेकिन वह इस वस्तु में जब आप चेक करवाने जाते हैं तो कुछ बीमारी में निकलता नहीं, कुछ रिपोर्ट में आता नहीं है, इसका मतलब ऊपर का कुछ किया कराया है तो इस तरह से लोग परेशान होते हैं। इसके अलावा जैसे आपके घर में बहुत अनावश्यक खर्च हो गए हैं, लड़ाई झगड़ा हो गए हैं, लड़ाई झगड़ों की वजह से खर्च हो रहे हैं तो खर्चा तो रुक नहीं रहना, पैसा तो और रहा है। तो दोस्तों, ऐसे जो इस तरह की चीज होती है, जिनके घर में लड़ाई झगड़े होते रहते हैं, आपसी परिवार आपसी कल करते रहते हैं, आपसे लोग भाई भाई का गला काट रहा है, भाई में नहीं बन रही, वह भाई भाई का दुश्मन बन गया है। इन्हीं सभी चीजों को हम दूर करने के लिए कुछ ऐसे आपको उपाय बताने वाले जिन उपायों को आपको अवश्य करना चाहिए जिससे कि आपको लाभ ही लाभ हो। मित्रों, आपको बता दें कि पहले तो बहुत सुख शांति से रहते थे, लेकिन अब दुश्मन बन गया है, तो पहले भी तो सुख शांति से रहते थे, वह आप पर तांत्रिक विद्याएँ करवाते रहते हैं, इससे आपका हमेशा बुरा ही होता है और आपको पता भी नहीं लगता। आज जो मैं आपको उपाय बताने जा रहा हूँ वह लाल मिर्च का उपाय है कि आप पर किसी ने कुछ करवा भी रखा होगा तो वह हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा। आप हमेशा अपना जो जैसे आपके पास पैसे आने के सभी।
मार्ग बंद हो गए थे, अच्छा खासा पैसा आ रहा था, आपका व्यापार अच्छा चल रहा था जैसे, लेकिन एकदम से व्यापार आपका पड़ गया है। इसी के साथ आप शत्रु बहुत परेशान कर रहे हैं आपके, तो उनके लिए भी उपाय है। इसके अलावा आपकी जो धन की समस्या चल रही है उसके लिए भी यहाँ पर आज एक उपाय है। तो दोस्तों बहुत सारे तरीके के उपाय हैं, तो आप ध्यान से वीडियो को अंत तक देखिए और कमेंट बॉक्स में जय श्री राम जय लक्ष्मी मैया जरूर लिखिए ताकि आप पर लक्ष्मी मैया कृपा बनाए रखें। जय लक्ष्मी मैया लिखने से आप पर कृपा अवश्य बनेगी दोस्तों, क्योंकि कि लक्ष्मी मैया ही सब कुछ है। यदि लक्ष्मी मैया का आप पर आशीर्वाद होगा तो पैसे की कमी कभी भी नहीं रहेगी। तो दोस्तों लाल मिर्च जो है वह आपको सूखी लेनी है, सूखी लाल मिर्च आपको लेनी है। लाल मिर्च खाने का स्वाद तो बढ़ती है, साथ ही साथ कहीं उपयोग और प्रयोग में इसका प्रयोग किया जाता है, इसका उपयोग किया जाता है। लाल मिर्च आपको यदि कर्ज है, बहुत ज्यादा कर्ज हो गया है दोस्तों, जो कर्जदार होते हैं उनको कोई भी साथ नहीं देता, उनका परिवार के व्यक्ति भी साथ नहीं देते, अलग अलग छुटकारा मिलेगा दोस्तों। आज का उपाय सभी परेशानियों को दूर करेगा। यदि आज का वीडियो आपने देख लिया तो फिर आपकी सभी परेशानियां दूर हो जाएगी। आप उपाय कर लेते हैं और पूरी सत्ता के साथ। दोस्तों आपको क्या लेना है, एक बर्तन में आपको पानी भरना है। पहले उपाय में शुरू करने जा रहा हूं। एक बर्तन में आपको पानी भरना है। अब आप पानी भरने के बाद लाल मिर्च के दाने निकाल लीजिए। अब मिर्ची के अंदर बीज होते हैं, सूखी लाल में के अंदर निकालने हैं और बर्तन में डाल देना है और सोते समय आपको अपने सिरहाने पर उसे बटन को रख देना है। सुबह उठकर इस बटन को उठाकर अपने ऊपर से आपको सात बार बार लेना है और घड़ी की सुई की उल्टी दिशा में, जिस दिशा में घड़ी चलती है उसकी उल्टी दिशा में आपको बार लेना है और घर से बाहर इस पानी को फेंक देना है। वह सब दूर हो जाएगी। दोस्तों आप पर किसी ने करवा दिया होगा कुछ तो वह खत्म हो जाएगा। तो आपका धन यदि पहले भी आ रहा था, इसके अलावा है दोस्तों अगला उपाय मैं बताने जा रहा हूँ, वह शत्रु नाश के लिए आपका बहुत ज्यादा दुश्मन मन हो गए हैं, आप पर बहुत ज्यादा किया कराया करवा दिया है, आप पर मुट्ठी डालती है या फिर आपको बीमार कर दिया है या किसी भी परिवार के सदस्य को बीमार कर दिया है, पागल सा कर दिया है, तो दोस्तों आपको क्या करना है, आपको थोड़ा सा नमक लेना है। क्या चीज लेनी है दोस्तों, पांच लाल मिर्च खाप ले ले सकी, पांच लाल मिर्च, थोड़े से सरसों के दाने ले ले और थोड़ा सा नमक ले लें और अपने दुश्मन का नाम लेते हुए अपने स्तर से घूम लें और घर के बाहर जाकर किसी किराए पर या चौराहे पर आपको क्या लेना है, सरसों के दाने लेना है। शत्रुओं से आपको तुरंत शांति मिलेगी। नज़र आपकी पूरी समाप्त हो जाएगी। आप यदि बीमार थे तो आपकी दवाइयाँ नहीं लग रही थी, आपका व्यापार नहीं चल रहा है तो आपको क्या करना है, मिट्टी के तीन दिए लेने हैं और तीनों में आपको एक एक लाल मिर्च डालनी है। मिट्टी के तीन दिए को को आपको जहां पर करते हैं उसे व्यापार जगह पर रख देना है। वहन नहीं कर सकते तो यह कर लीजिएगा। आपको क्या लेना है, अपनी मनोकामना बोलिए और वह पूरी हो जाएगी। मित्रों, अब हम आपको एक नींबू का एक ऐसा उपाय बताने जा रहे हैं जो आपको अवश्य करना चाहिए। जान लेते हैं उसका आपको किस तरह प्रयोग करना है, किस तरह उपयोग करना है, यह भी हम आपको बता देते हैं विस्तार से। मित्रों, जो नींबू होता है दोस्तों, नींबू हरे रंग का होना चाहिए, पीला नींबू नहीं होना चाहिए। जिसका छिलका हरे रंग का होता है वह नींबू लेना है और पांच लाल मिर्च आपको लेनी है और आपको काले धन उसको बांधना है और बंद करके अपनी दुकान की दरवाजे पर, जो आपकी दुकान का या व्यापार का ऑफिस का दरवाज़ा है, उसे पर आपको बांध देना है। आपके सभी रास्ते खुल जाएंगे और आपका जो व्यापार है वह चलने लग जाएगा जैसे पहले चलता था। आपको नेक्स्ट उपाय बताने जा रहा हूं, इसमें आपकी सुख शांति रहेगी और धन की समस्या को दूर करने वाला उपाय है। बहुत ही अचूक उपाय है दोस्तों, आप ध्यान से सुनिएगा इसको। और उसके पानी का या फिर वहां पर करके किसी कोने में ज्यादा जाते ही बीमार हो जाते हैं, जैसे आपको लगता है जहां पर वहां पर आपको इसका छिड़काव करना है। पानी का इस लाल मिर्च के पानी का बर्तन में लेकर लोटे में लेकर के और पानी का छिड़काव आपको एक फूल से करना है। दोस्तों, एक फूल आता है, कोई भी फूल आप ले लीजिए, आपकी माता लक्ष्मी की आप पर कृपा होगी और धन की जो समस्या आपके जीवन में चल रही थी वह दूर होने लगी। तो दोस्तों, यह लाल मिर्च के बहुत ही अचूक उपाय थे जो आपको बताएं। अब हम आपको और भी ऐसे उपाय बताने जा रही है, तो वीडियो को पूरा ही देखें। बाधाओं को दूर करने के लिए जीवन में अगर लगातार बाधाएं आ रही हैं तो एक बड़े बर्तन में पानी ले, फिर उसमें 21 लाल मिर्च के बीज डाल दें। सोते समय इस बटन को अपने सिर के पास रखकर सोएं और सुबह उठने के बाद सात बार इस बटन को अपने सिर के ऊपर से घुमाकर इस पानी को घर से बाहर फेंक दें। बिजनेस के लिए अगर आपका बिजनेस अच्छा न चल रहा हो तो इसके लिए मिट्टी के तीन डी ओ में पीली सरसों तेल, साबुत नमक, साहब धनिया और हर में एक रेक लाल मिर्च रख दें। फिर के इन दियों को अपने व्यापार वाली जगह पर रख दें। कुछ ही दिनों में लाभ मिलेगा। सफलता पाने के लिए लाख कोशिशों के बावजूद भी अगर आपको सफलता नहीं मिल रही तो पांच सूखी लाल मिर्च लें और किसी भी कार्य को करने से पहले घर की दहलीज पर रख दें।
इसके बाद किसी भी शुभ काम के लिए घर से बाहर पैर रखें। ऐसा करने से लाभ जरूर मिलेगा। नजर दोष के लिए नजर दोष की समस्या से छुटकारा पाने के लिए सात लाल मिर्च मुट्ठी में लेकर सात बार सीधे क्रम में और सात बार उल्टे क्रम में अपने सिर से उतारें, फिर सातों मिर्ची को आदमी डाल दें। ऐसी मान्यता है कि ऐसा करने से नजर दोष से राहत मिलती है। शत्रुओं से मुक्ति के लिए मंगलवार या शनिवार की रात को अपने घर के आगे गड्ढा करें, फिर पांच लाल मिर्च अपने दुश्मन का नाम लेते हुए सिर से पांच बार घुमाइए और गड्ढे में दबा दें। इस बात का ध्यान रखें कि गड्ढे में लाल मिर्च दबाने के बाद पीछे मुड़कर मत देखें। यह टोटका जीवन से शत्रुओं का नामो निशान मिटा देगा। सफलता प्राप्ति। अगर आप जीवन में लगातार असफल हो रहे हैं, सफलता के करीब पहुंचकर भी निराशा हाथ लगती है, कई बार तमाम कोशिशों के बाद भी सफलता हाथ नहीं लगती। ऐसे में आपको पांच सूखी लाल मिर्च लेकर किसी भी कार्य को करने से पहले घर की दहलीज पर रख देना चाहिए। इसके बाद ही उस कार्य पर जाने के लिए घर से बाहर निकाले। माना जाता है यह उपाय करने से कार्य में सफलता मिलती है। शत्रुओं पर विजय। अगर लगातार आपकी शत्रुता बढ़ती जा रही है और आपके शत्रु आप पर हावी होते जा रहे हैं तो आपको भी लाल मिर्च का उपाय करना चाहिए। इसके लिए मंगलवार या शनिवार की रात को अपने घर के आगे एक गड्ढा करें और उस गड्ढे में पांच लाल मिर्च अपने दुश्मन का नाम लेकर अपने सिर से पांच बार घुमाते हुए में दबा देना चाहिए। इस दौरान एक बात का विशेष ध्यान रखें कि गड्ढे में लाल मिर्च दबाने के बाद घोलकर उसे पीछे मुड़कर नहीं देखा। मान्यता है कि ऐसा करने से जीवन से शत्रुओं का नाश होता है। परेशानियों को दूर करें। प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में बाधाएं आती रहती हैं। कई बार समस्याएं ऐसी होती हैं कि वह पीछा नहीं छोड़ती। इसके लिए लाल मिर्च का उपाय लाभकारी हो सकता है। यदि आपके साथ भी ऐसी कोई समस्या हो रही है तो आपको एक बड़े बर्तन में पानी लेकर उसमें 21 लाल मिर्च के बीज डाल देना चाहिए। इसके बाद सोते समय इस बटन को अपने सिर के पास रखकर सोएं। अगले दिन सुबह सात बार इस बटन को अपने सिर के ऊपर घुमाकर इस पानी को घर से बाहर कर दें। मान्यता है कि ऐसा करने से जीवन में आ रही बाधाएं दूर होती हैं।